नमस्का दोस्तों कैसे हैं आप बिल्कूल ठीट ठाक हैं आप आज हम बनाने वाले हैं सुवीर डिश सुवीर डिश बनाने के लिए मैंने नहीं हैं ब्रेड और घरम दूद दूद में स्वाद अनुसार डालेंगे हम चीनी एक चमच तो चलिए एक गलास दूद है तो हम डाल देंगे डालने के बाद इसमें थोड़ा टेस्ट करने के लिए इसमें हम कोफी डालेंगे हलकी सी पूरे ब्रेड पर कोफी डालने के बाद हम इसमें मिल्क दूर डालेंगे ताकि इसका टेस्ट और अच्छा बन जाए अब हम इसमें डालेंगे मिल्क पोड़र ताकि इनका टेस्ट और अच्छा हो जाए चलिए अब हमने डाल दी कोफी कोफी डालने के बाद अब हम डालेंगे मिल्क पोडर अब हम मिल्क पोडर डाल डाल डेंगे आप और भी डाल सकते हैं ताकि इसका टेस्ट जो है और अच्छा लगे और बच्चों को बिल्कुल छोटे बच्चों को बहुत है अच्छा लगने वाला है बच्चों और भुड़े को दिए जेसे भी डिश बहुत ही अच्छी है अपने घर के कभी भी बना सकते है चलिए मिलते हैं आपको अगले वीडियो में अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो फोलो कीजिएगा धन्यवाइ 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 इसे बहुत ही छोटे बच्चों के लिए है क्योंकि छोटे बच्चों को खाने में बदिक्कत होती है क्योंकि इसके दांत नहीं होते तो इसे राम से खा सकती है बच्चों के लिए जिए हेल्थी भी है और स्वाधिश भी है यह शुपयोशली दूसरे बने है और दूद में शुपयोशली ही प्रोटीन होता है चलिए अब हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में